नमस्कार साथियों, आप सबको पता चल ही गया होगा कि तीन नए आपराधिक कानून, जिसमें से एक का नाम है भारतीय न्याय संहिता बीएनएस 2023, एक का नाम है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और एक का नाम है बीएसए यानी भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। ये तीन नए कानून 1 जुलाई 2024 से लागू होने वाले हैं। ध्यान से सुनिए इस बात को, ये तीनों कानून अभी तक लागू नहीं हुए हैं जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं। ये लागू होने वाले हैं फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 से, यानी कि इन कानूनों में काम करना शुरू होगा 2024 के बाद, और वो भी 1 जुलाई के बाद। फिर एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जुलाई 2024 के पहले जो कोई भी एग्जाम हो रहे हैं उसमें पुराने वाले कानून यानी कि Indian Penal Code 1860, code of criminal procedure 1973 and Indian evidence act 1872, इनको ही पढ़कर जाना है। इसमें से ही एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। 1 जुलाई के बाद जो एग्जाम होंगे उसमें नए कानूनों को जगह मिलेगी। आज के इस लेक्चर में मैं बात करने वाला हूं भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, जिसे हम शॉर्ट में बीएनएसएस कहेंगे और उसका पूरा नाम होगा BNSS 2023। मैं आपको बताऊंगा क्या सिग्निफिकेंट चेंजेस जो हैं इस कानून में आए हैं। बहुत डिटेल में तो हम बात करेंगे, यूट्यूब पर और लेक्चर आते रहेंगे जिनको आपको देखना है, लेकिन आज हम बहुत शॉर्ट में, बहुत संक्षेप में समझेंगे कि कानून में क्या परिवर्तन आया, कि कौन सी नई बातें जुड़ी हैं और कौन सी पुरानी बातें हटा दी गई हैं। बहुत शॉर्ट में इस बात को समझिए। एक बात और बता दूं मैं, अगर पूछा जाए कि नई सीआरपीसी कब लागू हुई है तो ध्यान रखिए नई सीआरपीसी का मतलब है the code of criminal procedure. ये फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1974 से लागू हुई है। ये जो कानून 1 जुलाई 2024 से लागू हुआ है इसका नाम नया सीआरपीसी नहीं है, इसे हम कहेंगे सीआरपीसी की जगह जो नया कानून आया है, तो ये लागू होने वाला है 1 जुलाई 2024 से और इसका नाम है बीएनएसएस। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है, भूलना नहीं है। तो नोट कर लीजिए क्या नए प्रोविजन सीआरपीसी की जगह जो नया कानून लिया है उसमें आए हैं। तो सबसे पहले सेक्शन 21A जोड़ा गया है, इसमें है ऑडियो वीडियो इलेक्ट्रॉनिक मींस यानी श्रव्य दृश्य इलेक्ट्रॉनिक साधन, इनको परिभाषित किया गया है। फिर एक सेक्शन आया है वो है 21B, इसमें बेल यानी कि जमानत को परिभाषित किया गया है। एक सेक्शन है 21D जिसमें बेल बॉन्ड यानी जमानत पत्र की परिभाषा दी गई है। एक सेक्शन नया जुड़ा है वो है 21E जिसमें बॉन्ड यानी बंध पत्र की परिभाषा दी है। एक सेक्शन जुड़ा है 21I जिसमें इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन यानी इलेक्ट्रॉनिक संसूचना शब्द को परिभाषित किया गया है। एक सेक्शन जुड़ा है 35 सबसेक्शन 7 जिसमें व्हेन पुलिस में arrest without warrant, police warrant के बिना कब गिरफ्तार कर सकेगी, इसमें क्लॉज ऐड किया गया है। फिर सेक्शन 86 है जहां identification and attachment of property of proclaimed offender, जो भी ऐसा व्यक्ति है जिसको उद्घोषित अपराधी घोषित किया गया है उसकी संपत्ति की पहचान और कुर्की की बात इसमें की गई है। फिर एक सेक्शन जुड़ा है 105 जिसमें recording of search and seizure through audio video electronic means, यानी जब कभी तलाशी और संपत्ति की जब्ती की जाएगी तो उसका ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग होगा, इसके बारे में प्रोविजन जोड़ा गया है। फिर एक सेक्शन है 107 जिसमें अटैचमेंट, फोरफीचर और रेस्टोरेशन ऑफ प्रॉपर्टी यानी संपत्ति की कुर्की, जब्ती और वापसी के संबंध में प्रावधान किए गए हैं। एक सेक्शन जुड़ा है 172 जिसमें लिखा है person bound to conform to law directions of police, मतलब पुलिस जो कुछ भी निर्देश देगी उसे मानने के लिए व्यक्ति बाध्य होंगे, ये प्रोविजन किया गया है, जिसमें कि पुलिस की पावर ऑब्वियसली बढ़ाई गई है। फिर एक सेक्शन जुड़ा है नया 336, इसमें evidence of public servant, experts, police officer in certain cases, मतलब ये कि कुछ मामलों में लोक सेवकों, विशेषज्ञों और पुलिस अधिकारियों के साक्ष्य के बारे में प्रावधान किया गया है। 356 एक नया सेक्शन आया है जिसमें इंक्वायरी, ट्रायल और judgement in absence of proclaimed offender, कई उद्घोषित अपराधी ऐसे हैं जो पुलिस की पकड़ में नहीं आते हैं, उनको बिना कोर्ट में प्रस्तुत किए ही जांच, विचारण और निर्णय के बारे में प्रावधान ये 356 नंबर का सेक्शन करता है। फिर एक सेक्शन जुड़ा है 398 जिसमें विटनेस प्रोटेक्शन स्कीम यानी पहली बार साक्षी संरक्षण योजना या साक्षी संरक्षण स्कीम को जगह दी गई है। एक सेक्शन जुड़ा है 472 जिसमें mercy petition in death sentence cases, मृत्यु दंडादेश के मामलों में दया याचिका के संबंध में प्रावधान किया गया है। और एक सेक्शन नया जुड़ा है जो सेक्शन 530 है, इसमें trial in proceedings to be held in electronic mode कहा गया है कि विचारण और अन्य कार्यवाहियां जो हैं वो ऑडियो वीडियो यानी इलेक्ट्रॉनिक पद्धति से की जा सकेंगी। तो ये कुछ प्रोविजंस हैं जो हमारे BNSS 2023 में जुड़े हैं, जो 2024 1 जुलाई से लागू होंगे और ये CrPC 1973 में पहले ये प्रोविजंस नहीं थे। जो हमारी CrPC थी 1973 की, उसमें कुल मिलाकर 37 चैप्टर्स थे और 484 सेक्शंस थे और साथ ही दो स्केड्यूल्स यानी अनुसूचियां उसमें जोड़ी गई थी। वहीं जो BNSS 2023 है इसमें कुल मिलाकर 39 चैप्टर्स हैं और कुल धाराओं की संख्या है 531, 531 सेक्शंस हैं और दो स्केड्यूल यानी कि दो अनुसूचियां हैं। स्केड्यूल्स यानी अनुसूचियां जो पहले थी वही हैं। फर्स्ट स्केड्यूल में क्लासिफिकेशन ऑफ ऑफेंसेस है और सेकंड स्केड्यूल यानी दूसरी अनुसूची में कुछ फॉर्मेट्स यानी कि प्रारूप दिए गए हैं। तो बहुत संक्षेप में मैंने आपको बताया कि BNS 2023 में कौन सी नई बातें आई हैं जो CrPC में नहीं थी। अब मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि CrPC 1973 की कौन सी बातें हैं जिनको BNS 2023 में जगह नहीं दी गई है, यानी कि इसमें से हटा दिया गया है। नोट करते जाइए। तो सबसे पहले सेक्शन 2 में इंडिया शब्द की जो परिभाषा दी गई थी वो हटा दी गई है। टू के में मेट्रोपॉलिटन एरिया की परिभाषा दी गई थी वो हटा दी गई है। टू क्यू में प्लीडर शब्द की परिभाषा थी वो हटा दी गई है। टू टी में प्रिस्क्राइब्ड शब्द की परिभाषा थी वो हटा दी गई है।
सेक्शन 8 में मेट्रोपॉलिटन एरिया को बताया गया था, वो हटा दिया गया है। सेक्शन 10 में सबॉर्डिनेशन ऑफ असिस्टेंट सेशन जज यानी सहायक सत्र न्यायाधीशों का अधीनस्थ होना, यानी सहायक सत्र न्यायाधीश के बारे में जो प्रोविजन था, जो पद था, वो हटा दिया गया है। सेक्शन 16 में कोर्ट्स ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट यानी कि महानगरीय मजिस्ट्रेटों के न्यायालयों के संबंध में प्रावधान था, वो हटा दिया गया है। सेक्शन 17 में चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के पद थे, वो हटा दिए गए हैं। पहले सेक्शन 18 में स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट शब्द था, जिसके बारे में बताया गया था कि महानगर क्षेत्र में मेट्रोपॉलिटन एरिया में स्पेशल केसेस को सुनने के लिए स्पेशल मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स यानी कि विशेष महानगर मजिस्ट्रेट के न्यायालयों की स्थापना की जाएगी, अब वो हटा दी गई है। 19 सेक्शन में सबॉर्डिनेशन ऑफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स के बारे में प्रोविजन था, महानगरीय मजिस्ट्रेटों का अधीनस्थ होना, ये भी अब हटा दिया गया है। सीआरपीसी में सेक्शन 27 में jurisdiction in the case of juvenile यानी किशोरों के मामले में अधिकारिता का प्रावधान था, जिसे BNSS 2023 में जगह नहीं दी गई है, क्योंकि जुवेनाइल के केसेस जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के तहत तय किए जाएंगे, जो कि 2015 में अलग से एक कानून का रूप ले चुका है। सेक्शन 144 ए सीआरपीसी में power to prohibit carrying arms in procession और मास डील और मास ट्रेनिंग विद आर्म्स, ये प्रोविजन था। मतलब जो कोई मास ट्रेनिंग में यानी कि कोई सामूहिक ट्रेनिंग में, प्रशिक्षण में या जुलूस में हथियार लेकर चलने वाले व्यक्ति को प्रतिषिद्ध करने के जो अधिकार दे रखे थे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स को, तो 144 ए ये सेक्शन भी हटा दिया गया है। 153 सेक्शन सीआरपीसी की जी थी, उसमें inspection of weights and measures, जो पुलिस थाने का भार साधक अधिकारी था उसे किसी भी जगह में, दुकान में, शॉप में बांट और माप के निरीक्षण का अधिकार दिया गया था। ये सेक्शन भी BNSS 2023 से हटा दिया गया है। सेक्शन 355 में मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स जजमेंट यानी कि महानगर मजिस्ट्रेटों का निर्णय कैसे लिखा जाएगा, इस बारे में प्रोविजन था, ये भी BNSS में हटा दिया गया है। फिर सेक्शन 404 में एक सेक्शन था सीआरपीसी में जिसका संबंध भी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट से था। अब क्योंकि बीएनएस 2023 में मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट्स के न्यायालयों को खत्म कर दिया गया है, मेट्रोपॉलिटन एरिया जो है डेफिनेशन सेक्शन 8 में वो भी हटा दी गई है। तो ये जो सेक्शन था 404 सीआरपीसी में जिसका संबंध मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट से था, ये भी BNSS 2023 में हटा दिया गया है। मुझे उम्मीद है कि बहुत कम शब्दों में आपको बात समझ में आई होगी कि कौन से प्रोविजंस सीआरपीसी से BNSS 2023 में नहीं लिए गए हैं और वो कौन सी बातें हैं जो BNSS 2023 में शामिल की गई हैं। बची हुई सारी बातें वही हैं जो सीआरपीसी में थीं, वो BNSS में ले ली गई हैं। तो मुझे उम्मीद है कि थोड़ा सा तुलनात्मक जो लेक्चर था आपको एक क्लियर इंसाइट देगा कि कौन-कौन सी बातें नहीं जुड़ी हैं, कौन सी बातें हटा दी गई हैं, किन और बातों को जोड़ना चाहिए था। मैं समय-समय पर इस बारे में बताता रहूंगा, ज़रूर जुड़े रहना सीआरपीसी और BNSS के इस कंपैरेटिव सीरीज से। नमस्कार, जय हिंद।